हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज कुमार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक नई टर्म को लेकर के, एक नए कंसेप्ट को लेकर के। जैसा कि प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने cursor एट्रीब्यूट के बारे में बात की, उससे प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने implicit और explicit cursors की बात की और उससे पीछे की वीडियो में हमने कर्सर्स की बात की। सो, जितने भी मेरे भाई लोग इस वीडियो से मेरे साथ जुड़ रहे हैं, अगर वो कर्सर्स को और बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं तो प्लीज़ सबसीक्वेंटली जो पीछे की वीडियोज़ हैं उनको जरूर देखिएगा, सो that आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। दोस्तों आज बात करने वाले हैं हम Parameterized cursor की। तो अगर मैं Parameterized cursor की बात करूं तो सबसे पहले मैं बात करूंगा रिक्वायरमेंट की कि Parameterized cursor मेरा रिक्वायरमेंट में या पिक्चर में आया क्यों। अगर मैं आपको बोल दूं कि आपको एम्प्लॉयज़ की इंफॉर्मेशन प्रिंट करानी है या उन पर कोई एक्शन परफॉर्म करना है तो सिंपली क्या करेंगे, आप छोटा सा एक cursor लिखेंगे, एक cursor लिखेंगे डिक्लेयर सेक्शन के अंदर based on this query, begin section के अंदर ओपन करेंगे, FETCH करेंगे और जो भी एक्शन परफॉर्म करना है करेंगे और क्लोज कर देंगे। बट अगर रिक्वायरमेंट कुछ इस तरीके की हो जाए कि आपको जो डेटा आपने प्रिंट किया ये डेटा इस तरीके से आपको प्रिंट नहीं करना, आपको कुछ एक डिपार्टमेंट का ही डेटा प्रिंट करना है, वो भी डायनेमिकली जैसा यूजर चाहे उस तरीके से, तो मुझे क्या करना चाहिए? अगर नॉर्मल और लेमैन टर्म में बात करूं तो मैं किस तरीके का कोड लिखूंगा दोस्तों, मैं कुछ इस तरीके का कोड लिखूंगा कि एक cursor बनाऊंगा सी वन जिसके अंदर अपने टेंथ वाले डिपार्टमेंट की वैल्यूज लूंगा, एक और cursor बनाऊंगा जिसके अंदर ट्वेंटी वाले डिपार्टमेंट की वैल्यूज लूंगा, एक और cursor बनाऊंगा जिसके अंदर थर्टी वाले डिपार्टमेंट की वैल्यूज लूंगा और फर्दर फिर उनको एक एक करके जो भी एक्शन मैं परफॉर्म करवाना चाहता हूं अपने ओपन, FETCH और क्लोज के बेसिस पे उस पर वो एक्शन परफॉर्म कर लूंगा based on C one, C two and C three. इससे भी मेरी वो चीज अचीव हो जाएगी जिस चीज की मैं बात कर रहा हूं। बट एक अच्छे डेवलपर को, एक अच्छे कोडर को क्या करना चाहिए, उस वजह से आया मेरा Parameterized cursor कि बजाय कि इतनी नंबर ऑफ लाइंस आपको लिखनी पड़े, इतना सारा कोड लिखना पड़े, और हो क्या रहा है, हो एक्चुअली यही रहा है कि इस क्वेरी में, इस क्वेरी में और इस क्वेरी में अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो केवल टेन, ट्वेंटी और थर्टी आपका सीक्वेंशियली चेंज हो रहा है। तो कुछ ऐसा हो जाए कि जब भी मैं cursor को चलाऊं तब उसके अंदर ये जो डिपार्टमेंट है ये डायनामिकली वहां पर पुट हो जाए। अगर मैं बात करूं टेन की तो यहाँ टेन आ जाए, अगर बात करूं ट्वेंटी की तो यहीं पर ट्वेंटी आ जाए, अगर बात करूं थर्टी की तो यहीं पर थर्टी आ जाए, बजाय कि तीन अलग-अलग कर्सर्स में सेम क्वेरी बस किसके, केवल और केवल डिपार्टमेंट नंबर के बेसिस पे मुझे चेंज करनी पड़े।
तो पैरामीटराइज cursor केवल और केवल दोस्तों इस वजह से इंट्रोड्यूस हुआ कि आपको ज़्यादा नंबर ऑफ लाइंस का कोड ना लिखना पड़े, छोटे कोड के अंदर ही आपकी वो चीज़ अचीव हो जाए जो चीज़ आप बात करना चाहते हो या जो चीज़ आप अचीव करना चाहते हो। सो फ्रेंड्स, पैरामीटराइज cursor के Syntax को देख लेते हैं एक बार। Syntax की बात करूँ तो देखिए डिक्लेयर सेक्शन के अंदर डिक्लेयर करता हूं मैं अपना cursor. हमेशा की तरह पहले भी कई वीडियोस के अंदर आपने देखा है किस तरीके से डिक्लेरेशन होता है। सिंपल cursor वाले एक कीवर्ड को यूज करता हूं, cursor का नाम देता हूं, इज लिखता हूं और सिंपली एसोसिएट कर देता हूं अपनी वो क्वेरी जिसके बेसिस पे मैं अपना cursor क्रिएट करना चाहता हूं। बिगिन लिखता हूं, एंड लिखता हूं और इनके अंदर अपने क्या करता हूं, ओपन करता हूं, FETCH करता हूं, बेस्ड ऑन कंडीशन एग्जिट करता हूं और अपने cursor को क्लोज कर देता हूं। ये करता हूं मैं अपने नॉर्मल cursor को लिखने में या explicit cursor को लिखने में। बट पैरामीटराइज cursor में क्या चेंज हुआ, जैसा आपने अभी देखा कि मैंने तीन cursor लिखे थे बेस्ड ऑन थ्री डिपार्टमेंट नंबर, उसको किस तरीके से यहां अचीव करेंगे। देखिए दोस्तों, कोड मेरा रन होना स्टार्ट होता है यहां से। जैसे ही कोड रन होगा सबसे पहले मैं cursor को ओपन करूंगा। जब cursor को ओपन करूंगा तो cursor का नाम भी बताऊंगा। मैंने बता दिया cursor को ओपन करो C1 को। C1 cursor कौन सा है मेरा, C1 cursor है दोस्तों मेरा ये वाला cursor. लेकिन ओपन करो एक वेरिएबल को पास करके। देखिए एक बार मैंने यहां पे पास किया है 10, मतलब यहां से मैं कोई न्यूमेरिक वैल्यू पास कर रहा हूं जिसकी वैल्यू है इंटीजर 10। ये जो स्टेटमेंट है ये सीधा ट्रिगर लेके जाएगा यहां पर, यहां पर जाएगा, C1 cursor को ओपन करने की कोशिश करेगा और चेक करेगा कि यहां से जो C1 के साथ में आपने 10 पास किया है क्या उसको असाइन करने के लिए यहां पर आपने पैरामीटराइज cursor डिफाइन किया है कि नहीं किया है। इस 10 को दोस्तों ये लाकर और इस VDPT के अंदर स्टोर करा देगा जो मेरे डिक्लेयर सेक्शन के अंदर मैंने cursor में लिखा हो। ये 10 भी यहां आ गया। अभी तक मेरी वो चीज मुझे अचीव नहीं हुई कि मेरी क्वेरी डायनेमिकली चेंज हो जाए विथ पैरामीटर cursor, तो वो अभी तक अचीव नहीं हुई। यहां पर ये 10 आके स्टोर तो हो गया, अब इसके बाद मेरा cursor ओपन होगा बेस्ड ऑन दिस क्वेरी। दोस्तों क्वेरी बिल्कुल पहले जैसी है, लेकिन इस बार एक वेयर कंडीशन लगा हुआ है कि डिपार्टमेंट नंबर वो जाए जो मैंने इस वाले वेरिएबल में अभी अभी स्टोर कराया है।
तो इस बार ये cursor ओपन जरूर होगा, cursor के अंदर वैल्यूज जरूर आएंगी, लेकिन based on this 10 number, based on this 10 department number. So अब की बार मेरी सेलेक्ट स्टेटमेंट में सारा रिकॉर्ड नहीं आएगा, अब की मेरी सेलेक्ट में केवल और केवल 10 नंबर डिपार्टमेंट का ही डेटा आएगा। 10 के लिए cursor मेरा ओपन हो गया, फिर फर्दर आपको जो एक्शन लेना है आप ले सकते हैं। दूसरी बार आपको 20 के लिए रन कराना है तो कुछ नहीं करना है, आपको कोई नया cursor यहाँ डिफाइन या डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है। सिंपली ये 4 लाइनों का जो कोड है फिर से लिख दीजिए, बट अब की लिख दीजिए 20। अब की यहां पर आप पास कर देंगे 20 नंबर, 20 चला जाएगा यहां पर, और फिर से मेरा सेम वही cursor 20 नंबर ऑफ डिपार्टमेंट के लिए रन हो जाएगा। 20 डिपार्टमेंट के जितने भी मेरी डेटा होगा उसको लेकर आ जाएगा। सो दोस्तों, Parameterized cursor का कंसेप्ट एक्चुअली यही है कि लेस कोड आपको लिखना पड़े, डायनेमिकली या रन टाइम पर आप अपने cursor के अंदर पैरामीटर के थ्रू डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज, अभी तो हमने एक पैरामीटर की बात की है दोस्तों, आप कितने भी number of parameters with different different types के आप यहाँ भेज सकते हो। और एक बात आपको याद रखनी है, अगर आपने यहाँ पर Parameterized cursor को ओपन किया है, आपको यहाँ पर उतने नंबर ऑफ वेरिएबल्स ओपन करने पड़ेंगे विद उसी टाइप के जिस टाइप के आप यहाँ से वैल्यूज पास कर रहे हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जितने भी वेरिएबल्स आप ले रहे हो वो आपको यूज करने हैं या नहीं करने हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ऐसा कोई मैंडेटरी चीज नहीं है कि जितने वेरिएबल्स आपने यहाँ पर ले लिए आपको वो सारे के सारे अपनी क्वेरी में पुट करने ही हैं। हालांकि लेने उतने ही पैरामीटर चाहिए जितने मैं यूज करना चाहता हूँ। जबरदस्ती या ओवरलोड अपने पैरामीटर को या अपने cursor को क्यों करना है। सो, अच्छे कोडर की तरह लेस कोड लिखने के लिए Parameterized cursor का कंसेप्ट आता है। एक बार लैब में चलते हैं, लैब में Parameterized cursor के एक दो एग्जाम्पल करते हैं with both type, for loop के साथ भी और ओपन, FETCH और क्लोज वाले Syntax के साथ भी। तो एक बार लैब में चलते हैं।
तो सबसे पहले जो एग्जाम्पल हम देखने वाले हैं दोस्तों, वो देखने वाले हैं ओपन, FETCH और क्लोज का जो तरीका है इसमें। और इसमें रिक्वायरमेंट की बात हम पहले भी करके आ चुके हैं अपने वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले वही चीज़ देखेंगे जिसकी वजह से Parameterized cursor आया, जिस कोड की बात हमने अपने वीडियो में भी की। देखिए दोस्तों, सिंपल से एक अनोनमस ब्लॉक लिखा हुआ है डिक्लेयर और बिगिन के अंदर। यहाँ पर कुछ एक वेरिएबल्स मैंने डिक्लेयर किए हैं जिनके अंदर मैं फर्दर वैल्यूज़ को FETCH करूँगा और इन्हीं वेरिएबल्स को मैं बार-बार रीयूज़ करूँगा। देखिए वेरिएबल्स मेरे बार-बार रीयूज़ होंगे, क्यों? क्योंकि वेरिएबल मेरी जो सबसे बाद में जो वैल्यू असाइन होती है उसको कंटेन करके रख सकता है।
अगले स्टेप पे चलते हैं। देखिए दोस्तों, रिक्वायरमेंट मेरी यही है कि पहले मैं 20 का, 30 का, 40 के डिपार्टमेंट का जो डेटा है वो मुझे किसी तरीके से FETCH करना है और प्रिंट करना है। तो या तो मैं सारा डेटा एक साथ इन लगा करके यहाँ पर 20, 30 और 40 डाल दूँ, बट रिक्वायरमेंट ही कुछ ऐसी है कि मुझे जो प्रिंट करना है या डेटा पे जो भी वर्किंग करनी है, कोई एक्टिविटी करनी है, वो सेपरेटली करनी है, किसी कंडीशन के साथ करनी है। तो दोस्तों मैं क्या करूँगा, सिंपल तीन कर्सर्स लिखूंगा, बिल्कुल इसी तरीके से 30 का cursor लिखूंगा, बिल्कुल उसी तरीके से 40 का cursor लिखूंगा। या तीनों डिपार्टमेंट्स के लिए मुझे further separate separate cursor with different name, ये सी वन नेम से, ये सी टू नेम से, ये सी थ्री नेम से मुझे यहाँ पर डिक्लेयर करना होगा। ये भी मैटर करता है दोस्तों कि जितने नंबर ऑफ कॉलम्स मैं अपने सेलेक्ट में ले रहा हूँ, cursor के सेलेक्ट में, उतने नंबर ऑफ ही वेरिएबल मैं नीचे FETCH के टाइम पे यूज कर सकता हूँ और वो मेरे सारे के सारे वेरिएबल्स प्रॉपरली डिक्लेयर होने चाहिए, डिफाइन होने चाहिए, जैसा हमने यहाँ किया भी। तीन डिपार्टमेंट्स का डेटा निकालने हैं, तीन cursor डिफाइन किए, बट ऑब्वियस है प्रिंटिंग करनी है या कोई भी एक्शन परफॉर्म करना है, उस हिसाब से मुझे एक एक cursor करके अपने cursor को खोलना पड़ेगा, एक एक करके क्लोज करना पड़ेगा। और जो भी एक्टिविटी मैं करवाना चाहता हूँ, जैसे मैं सिंपल यहाँ पे प्रिंट ही करवा रहा हूँ, वो एक्टिविटी मैं एक एक करके अपने कर्सर्स को ओपन और क्लोज करके करवाऊंगा। तो एक बार इस कोड को रन करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं किस तरीके की प्रिंटिंग होती है या किस तरीके का कोड जो है वो मेरा यहाँ पे चलता है। सिंपली देखिए दोस्तों, मैंने ये कोड अपने यहाँ रन कर दिया। देखते हैं क्या आउटपुट लेके आता है। क्या 20 का, 30 का और 40 का जैसे मैंने बोला है क्या उस तरीके से प्रिंट हो भी रहा है। दोस्तों डिक्लेयर सेक्शन के अंदर फर्क नहीं पड़ता है कि कौन सा वाला cursor आप पहले दे रहे हैं, कौन सा cursor आप ऊपर दे रहे हैं, कौन सा cursor आप नीचे दे रहे हैं, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप चाहें तो इस cursor को यहाँ से उठा करके फर्स्ट के ऊपर डाल सकते हैं, सेकंड के बीच में डाल सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है कि जो एक्शन मैंने परफॉर्म किया है उस एक्शन के हिसाब से मेरे बिगिन सेक्शन के अंदर वो चीज़ें लिखी होनी चाहिए। देखिए सबसे पहले मैंने किसके लिए लिखा था, 20 के लिए। बिगिन सेक्शन के अंदर से मेरा कोड रीड होना स्टार्ट होता है, ना कि दोस्तों डिक्लेयर सेक्शन से। यहाँ पर सबसे पहले आएगा, ओपन करेगा सी वन को, चीज़ें करेगा सी वन cursor की और उसके बेसिस पे सी वन cursor का डेटा देखिए दोस्तों उसने ये प्रिंट कर दिया। उसके बाद उसने सी वन cursor को क्लोज कर दिया, सी टू cursor पे आया, सी टू cursor पे भी आके उसने उसके रिस्पेक्टिव में लिखे गए कोड के हिसाब से अपना काम कर दिया, फर्दर 40 के हिसाब से कर दिया। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ गौर करने की, आपने अल्टीमेटली किया क्या है, आपने केवल और केवल डिपार्टमेंट्स अपने बार बार चेंज किए, उन्हीं डिपार्टमेंट को चेंज करने की वजह से आपको बार बार कोड और cursor लिखने पड़े। बट अगर मैं कुछ ऐसा कर दूं कि मेरा जो डिपार्टमेंट है वो डायनामिकली या किसी कंडीशन के बेस पे अपने हिसाब से पास होता रहे और मुझे बार बार ये कर्सर्स जो मैंने डिक्लेयर यहाँ किए हैं वो करने की ज़रूरत ना पड़े, मेरा एक ही cursor बार बार रीयूज हो जाए, तो दोस्तों उस कंसेप्ट के लिए आता है मेरा Parameterized cursor का कंसेप्ट। तो दोस्तों बिल्कुल उसी तरीके से Parameterized cursor की बात करेंगे और वो भी सिंगल पैरामीटर के साथ। यहाँ पे पहले सिंगल पैरामीटर का एग्जाम्पल देखेंगे, फिर मल्टीपल पैरामीटर्स के एग्जाम्पल देखेंगे। तो अगर यहाँ पे गौर करें तो देखिए दो मैंने सिंपल वेरिएबल्स अपने यूज किए हैं जिनको मैं बार बार रीयूज करूंगा। सिंपल एक cursor यहाँ पे डिफाइन किया है दोस्तों। देखिए Parameterized cursor को डिक्लेयर करने का जो तरीका है वो सिंपल है। cursor कीवर्ड के साथ आपको अपने cursor का नाम देना है, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे पहले भी आप explicit cursor के केस में देते हुए आए हैं। बट यहाँ पे राउंड ब्रैकेट के साथ ओपन क्लोज ब्रैकेट के अंदर आपको देने पड़ते हैं अपने पैरामीटर्स। पैरामीटर्स का टाइप आपको वही देना है जिस वैल्यू को आप लेके आने वाले हैं, जिस भी टेबल से लेके आने वाले हैं, जो भी कुछ पास करने वाले हैं, उसका डेटा टाइप आपको बहुत ध्यान से देना चाहिए। मेरे को यहाँ पर पता है कि ये पी डिपार्टमेंट नंबर को मुझे डिपार्टमेंट नंबर में पास करना है, तो मुझे पता है कि यहाँ पर आने वाली वैल्यू का अगर जो टाइप है, यहाँ पे आने वाली वैल्यू का टाइप अगर मैं डिपार्टमेंट नंबर ही रख दूं तो मुझे कोई चैलेंज नहीं आने वाला। जो कि देखेंगे आप पी जो पैरामीटर जो डिपार्टमेंट नंबर का जो नाम है दोस्तों, उसको मैंने उसी टेबल के डिपार्टमेंट नंबर का टाइप यहाँ पर डिफाइन कर दिया है, उसी टाइप का डिक्लेयर कर दिया है। तो कभी भी मेरी जो डेटा टाइप की जो मिसमैच है वो कभी भी मेरा गड़बड़ नहीं करेगा, प्रॉपरली मेरा वो वैल्यू पास हो जाएगी और ज्वाइन भी लग जाएगा। तो ये तो हुआ मेरा cursor में किस तरीके से Parameterized cursor को यहाँ पर डिक्लेयर करते हैं। अब डिक्लेयर तो कर दिया, लेकिन इसको कॉल कैसे करेंगे, इसको यूज कैसे करेंगे, क्योंकि ओपन FETCH क्लोज डिक्लेयर वाले से तरीके की बात कर रहे हैं अपने cursor के, तो बट ऑब्वियस है सबसे पहले मेरा cursor ओपन होगा। cursor ओपन होगा। देखिए दोस्तों गौर कीजिए, यहाँ पर मैंने 20, 30, 40, 50 किसी भी डिपार्टमेंट के हिसाब से अपने जो cursors हैं वो डिफरेंट डिफरेंट नहीं डिफाइन किए। मैंने सिंपल यहाँ पर सी वन cursor ही यूज किया है बेस्ड ऑन पैरामीटर, और पैरामीटर को कहाँ पास किया है, डिपार्टमेंट नंबर के साथ। क्यों? क्योंकि अगर ऊपर की क्वेरीज में हम जाके देखें तो मेरा डिपार्टमेंट नंबर ही ऐसा था जो मेरा बार बार वेरी कर रहा था। ये क्लियर। अब यहां तक मेरा कोड जो है वो कम हो गया। नीचे के हिसाब में कोड कम नहीं होता है, नीचे के हिसाब में बट ऑब्वियस है जिस आप वैल्यू के लिए अपने cursor को ओपन करेंगे उसी की वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। देखिए एग्जाम्पल बिल्कुल ऊपर के जैसे ही है, लेकिन कंसेप्ट थोड़ा सा चेंज है। ऊपर कोई पैरामीटर नहीं था, हार्ड कोडेड क्वेरीज के साथ मेरे cursor की वैल्यूज चल रही थी, बट यहाँ पर मैंने अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से पहले 20 पास किया है। तो 20 जो है दोस्तों, जैसे मैंने वीडियो में भी बताया था, ये 20 जो आपको यहाँ दिख रहा है ये सीधे इस सी वन cursor के पास जाएगा जो कि ये वाला है, और यहाँ से इस 20 वैल्यू को लेकर के सिंपल इस वाले जो वेरिएबल है या पैरामीटर है यहाँ पर उसको लाके असाइन कर दिया। अब इस पी डिपार्टमेंट नंबर में जो वैल्यू आ गई है इसको आप कहीं भी किसी भी तरीके से अपनी cursor की क्वेरी में अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज कर सकते हैं। सो, मेरा क्या चेंज हो रहा था? मेरा चेंज हो रहा था दोस्तों बार बार डिपार्टमेंट नंबर। तो 20 हो, 30 हो, 40 हो, यहाँ पर मैं लूंगा उसको सीधे डिपार्टमेंट नंबर के अंदर पास करूंगा। बार बार क्वेरी लिखने की जरूरत नहीं पड़ी, बार बार cursor को डिक्लेयर और डिजाइन करने की जरूरत नहीं पड़ी। सिंपली ओपन FETCH के तरीके से पहले 20 का डेटा प्रिंट किया, फिर पास कर दिया 30। अब यहाँ पे गौर कीजिए दोस्तों, यहाँ पर मेरा जो cursor है साथ में cursor और साथ में मेरे वो वेरिएबल्स, वो मेरे बार बार यहाँ पर रीयूज हो रहे हैं। कोई नया cursor नहीं डिफाइन किया, सेम cursor को दोबारा ओपन कर रहा हूँ 30 वैल्यू के लिए, सेम cursor रीयूज हो गया और सेम वेरिएबल्स भी मेरे रीयूज हो गए, 30 की वैल्यूज प्रिंट हो गई। आगे बढ़े, सेम cursor को फिर से फर्दर ओपन किया 40 के लिए, 40 के लिए भी मेरा ये cursor यूज हो गया। एक बार इसको चला के देखते हैं, देखते हैं कि सच में इसने उस तरीके से काम किया है जैसा हम सोच रहे हैं। इसको क्लियर कर देते हैं और ये दोस्तों मैंने अपना कोड अब चला दिया। अब यहाँ प्रिंटिंग उसकी डीबीएमएस आउटपुट का जो विंडो है उसमें हो जाएगी, जो कि हो भी गई है। देखिए दोस्तों, सबसे मैंने पहले अपना cursor को 20 के लिए ओपन किया था तो 20 डिपार्टमेंट का डेटा मेरा यहाँ पर ये आ गया। फिर ओपन किया था 30 के लिए और फिर ओपन किया था 40 के लिए। फर्दर बिल्कुल उसी तरीके से मेरे यहाँ पर प्रिंटिंग होती हुई चली गई। दोस्तों अब बात करेंगे अपने पैरामीटराइज cursor में ही अगले स्टेप की। अभी तक हमने एक पैरामीटर की बात की थी जहां पर एक पैरामीटर पास किया था। अब बात करेंगे दोस्तों एक से ज्यादा पैरामीटर की, ये कितने भी हो सकते हैं, कैसे यूज करते हैं जल्दी से ये भी देख लेते हैं। दोस्तों बिल्कुल ऊपर वाला ही एग्जाम्पल है, वही दो वेरिएबल, बिल्कुल उसी तरीके से एक cursor, लेकिन cursor के अंदर देखिए जितने भी मेरे वेरिएबल्स यहाँ यूज मैं करता हूँ, जैसा कि आप देखेंगे कॉमा सेपरेशन के साथ मैंने यहाँ पे दो वेरिएबल्स या दो पैरामीटर यूज किए हैं, एक किया डिपार्टमेंट नंबर, एक किया सैलरी। मतलब मुझे उतने ही पैरामीटर्स लेने चाहिए जितने की नेसेसिटी मुझे अपने सेलेक्ट की क्वेरी को डिजाइन करने में ज़रूरी है। मतलब सेलेक्ट क्वेरी में जितने भी वेयर क्लॉज जिस तरीके से भी मैं लगाना चाहता हूं अपने उस प्रॉपर डेटा को अचीव करने के लिए उस क्वेरी के थ्रू उतने ही पैरामीटर्स मुझे बनाने चाहिए। बनाने को आप यहाँ 5 भी बना सकते हैं, 5 बनाने के बावजूद भी आप यहाँ 2 ही यूज कर सकते हैं। कोई मैंडेटरी थिंग नहीं है कि आपने 5 ही दिए हैं तो आपको 5 के 5 ही यूज करने हैं। बट अगर आपने यहाँ पर 5 दिए जिनकी ज़रूरत नीचे क्वेरी में नहीं है, तब भी आपको ओपन करते वक्त वो पांचों के पांचों पैरामीटर यहाँ पास करने पड़ेंगे, अगर आपने यहाँ पर डिफॉल्ट वाला कीवर्ड यूज नहीं किया है तो।
क्लियर दोस्तों? डिफ़ॉल्ट की बात हम आगे के वीडियो में करेंगे, अभी जल्दी से इसको फिनिश करते हैं। देखिए दोस्तों, दो पैरामीटर यहाँ पास किए, दोनों पैरामीटर के हिसाब से मैंने अपनी क्वेरी को और अच्छे से मॉडिफाई कर लिया। आपकी जिस भी डिपार्टमेंट की बात करेंगे उसमें जो सैलरी हम पास करेंगे उस सैलरी से बड़े वाले सैलरी का ही डेटा मुझे चाहिए। बिल्कुल उसी तरीके से पहले 20 पास किया था, अभी दो पैरामीटर हो गए हैं तो कॉमा करके दो पैरामीटर पास कर दिए। देखिए दोस्तों 20 के, 30 के और 40 के लिए मैंने अपनी डिजाइनिंग और अपना डेवलपमेंट यहाँ पर करके दिखाया आपको। एक बार इसको चला के देखते हैं, देखते हैं कौन कौन सा डेटा मेरा बेस्ड ऑन कंडीशन सेटिस्फाइड होता है और सिंपल मेरा यहाँ पे प्रिंट होकर आता है। ये मैंने पहले वाला डेटा यहाँ पे क्लियर कर दिया, अब यहाँ पर प्रिंट होगा वो जो मेरी कंडीशन को सेटिस्फाइड करेगा। देखिए दोस्तों 20 डिपार्टमेंट का डेटा चाहिए, भाई 20 का डेटा ये रहा मेरे पास सेलेक्टेड जो मैं दिखा रहा हूँ। इसमें भी वो डेटा चाहिए जिनकी सैलरीज इक्कीस हज़ार से ज़्यादा है। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक की सैलरी पच्चीस हज़ार है और एक की एक लाख पच्चीस हज़ार। थर्टी का डेटा चाहिए, उन वो डेटा चाहिए जिनकी सैलरी दस हज़ार से ज़्यादा है। थर्टी का डेटा भी दस हज़ार से ज़्यादा है। फोर्टी के केस में मैंने बोला सत्रह हज़ार से जो डेटा ज़्यादा है वो ही मुझे चाहिए। तो आप देखिए फोर्टी के अंदर ऐसा एक भी रिकॉर्ड नहीं है जिसकी वैल्यू सत्रह हज़ार से ज़्यादा हो। तो दोस्तों इस तरीके से मैं अपने पैरामीटराइज cursor को based on different different parameters run करता हूं। और ये तरीका था दोस्तों मेरा किसका, डिक्लेयर, ओपन, FETCH और क्लोज वाले cursor को यूज करने का। अगले वीडियोस में जरूर देखेंगे इन्हीं कंसेप्ट्स को किस तरीके से फॉर लूप के साथ यूज करते हैं। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल दोस्तों जहां पर हमने समझा पैरामीटराइज cursor मेरे कैसे काम करते हैं।
सो होपफुली दोस्तों आपने इजीली Parameterized cursor को यहाँ पे समझ लिया होगा, उसका एग्जाम्पल भी देख लिया होगा और अपने दिमाग में बैठा भी लिया होगा कि किस तरीके से Parameterized cursor मेरे डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए मेरी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकते हैं। तो अगर एक छोटा सा कंसेप्ट आपको समझ में आया हो, आपको अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा मेरे उन भाइयों के लिए जो Parameterized cursor को या cursor की पूरी सीरीज को अच्छे से समझना चाहते हैं और बेहतर से अपने कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं। मेरे को सपोर्ट करने के लिए, मुझे मोटिवेट करने के लिए दोस्तों लगातार आप लोग अपने कमेंट और अपनी रिक्वायरमेंट इसी तरीके से मेरे पास भेजते रहिए। और इस फैमिली का पार्ट बनने के लिए और सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सो that आपके पास इस तरीके के छोटे-छोटे ही सही बट इंफॉर्मेशन से भरे हुए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहे। एक चीज़ के लिए कभी परेशान नहीं होना है, ना इस वाली लैब के लिए ना किसी और लैब के लिए। जितना भी कोड हम लैब के अंदर देखते हैं, जितना भी Syntax हम लैब के अंदर देखते हैं, उसके लिए सीधे मेरे ब्लॉग पे जाना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और वो यहाँ ब्लिंक भी कर रहा है, उस पे जाना है, अपने टॉपिक को सर्च करना है और उस कोड को अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज़ कर लेना है।
साथ में कभी माइंड को फ्री करना हो तो आपके भाई का एक यूट्यूब का ब्लॉग चैनल भी है, उस पर विजिट जरूर कीजिएगा। तो फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में एक नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।